हलो फ्रेंज, वेलकम टू मामन्स कीचेन एंड फैमेल ब्लोग आज मैं बनाने जाड़ी हूं हिल्षा फिश करी आशा करती हूं ये रेसिपी आपको जरूर पसंद आएगी अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज, लाइक, शेयर, कोमेंट और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए हिल्षा फिश करी बनाने के लिए हमें चाहिए हिल्षा फिश, पॉपी शीट्स, केशियो नाट्स, मस्टर्ड वाल, ग्रीन चीली, ब्लेक क्यूमिन शीट्स, रेड चीली पाउडर, क्यूमिन पाउडर, सॉल्ट गैस ओ, कर्के हमने करह चरा दिये और टू टेवल स्पूल मस्टर्ड वाल दे दिये तो अभी हम इल्षा फिश को फ्राइ कर लेंगे, जो मैंने पहले अल्दी और नमक दे के मिरिट करके रख थे थे कि नहीं कि लेने22 कि इसलिए फिस लिये हैं पहले म fijसे ते हिसके वा में पॉर पीसेश नीं हुए हम इस कि उब गुद्रीक करने कि उसका के नहीं हो पर पूरैज कि जादाख करने से इस टेस्ट अहों हो जाते हैं अभी एक कराय में मैंने सर्सो का तेल दे दिया है सर्सो का तेल मैंने टू टेबल स्कुन दिये है अभी कालोंजी दे देंगे कालोंजी को थोड़ा फ्राइ कर लेंगे कर देंगे उसके बाद काजू और कशकश के पेस्ट जो मैंने पाहिली करके रखे हैं इसको दे देंगे कर लेंगे अभी थुड़ा पानी एट कर देंगे अभी में हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर दे देंगे वन टी स्पून जीरा पाउडर वन टी स्पून रेट कश्मरी चिली पाउडर दे दिया अभी इसे अच्छे तरीके से मिस्ट कर लेंगे अभी दो से तीन मिनिट तक इसे कुक कर लेंगे अभी हम फड़ी मेर्च दे देंगे जो मैंने पहले चीर के रखे थे अभी इसे अच्छे तरीके से मिला लेंगे और फीट से दो से तीन मिनिट तर कुक कर लेंगे तो देखें प्रेंस तेल उपर निकल आये हैं और हमारा मसाला भी सुग गया है अभी इसमें पानी एट कर देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स्ट कर लेंगे अब यह स्वाद में साथ नमाइटे दिया है और अच्छी तरीके से मिक्स्ट कर लेंगे और धक्कट दो से तीन मीट तक कुक कर लेंगे अब तीन मीट हो गया है तो अभी मैं प्रेवी में देंगी क्या हुआ हिलसा फिश हिलसा फिश की टेस्ट कुछ अलगी होता है और हमारे घर में सबका ये फेवरिट डिश है अभी हमें प्रेवी में अच्छी तरीके से बॉल करनी है और दो से तीन मीट तक कुक करनी है गैस को लो फ्लेम में रखके फुक करने होंगे अभी में इस में दे दिया है काजू की लिक्विट पेस्ट फिर दो से तीन मिनिट तक कुक कर लेंगे मैंने इस करी में सर्सों का यूज नहीं किया है अभी में इस में दे दिया है वन टीबल स्पूल कच्छे सर्सों का तेल कच्छे सर्सों का तेल देने पर इसमें सर्सों का स्मेल आ जाता है इसे आप राइस के साथ भी ले सकते हैं सो फ्रेंज आप से फिर मुलाकात होगे मेरे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइ-बाइ झाल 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 झाल